हेलो दोस्तों, कैसे हो आपसे? मेरा नाम राज। दोस्तों आज की इस video में मैं आपसे भी बताऊंगी कैसे आप अपने आधार कार्ड के डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि ये आधार की जो ऑफिशियल नोटिस है कि 14 तारीख तक आप मतलब कि 14 मार्च 2024 तक ही आप free of cost Aadhaar documents update कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप आधार अपडेट करते हैं डॉक्यूमेंट्स का तो इसके लिए आपको चार्ज देना पड़ेगा। क्या चार्ज है आईडी नहीं पता है ना आपको पता है, इसलिए 14 तारीख से पहले पहले मैं ये video बना रहा हूँ ताकि आपका साथ साथ औरों का भी भला हो जाए। अगर आप ये video मेरी देख रहे हो तो आप दूसरों को ये शेयर कर लेना और अपने फैमिली मेम्बर, अपने भाई बंधु के साथ, ताकि उनको भी आधार डॉक्यूमेंट्स का पता चले और कैसे करते हैं उनका भी जानकारी हो। तो आज की इस video में मैं आप सभी को आधार डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताने जा रहा हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे। यहाँ पर हम गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार पे हम टाइप करेंगे Aadhar Documents Update, इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन दिखाई देगा डॉक्यूमेंट्स अपडेट, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का विंडो आपको दिखाई देगा। यहाँ पर दिखाई दे रहा है माई आधार, इस पे आपको स्क्रॉल करना है और नीचे डॉक्यूमेंट्स अपडेट दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों कुछ इस टाइप का आपको आधार की तरफ से विंडो दिखाई देगा। यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है, यहाँ पर कैप्चा दिया गया है वो डालना है और लॉगिन विथ ओटीपी इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको सबमिट करना है। तो हम फटाफट से अपना डिटेल्स फिलअप कर लेते हैं। जैसे ही आप दोस्तों यहाँ पर ओटीपी इंटर करेंगे, यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर दिखाई दे रहा है your Aadhaar needs documents update, kindly click here to upload your proof of identity and our proof of address documents. यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपडेट का जो डेट दिया है, this service is free of cost till चौदह तीन दो हज़ार चौबीस, मतलब कि चौदह तारीख तक आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद से आपको चार्ज देना पड़ेगा। यहाँ पर आधार ने खुद लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, चौदह तारीख से पहले हम अपडेट करेंगे। यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि this service free of cost चौदह तीन, तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, उसको भी आपको अच्छे से पढ़ के नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको प्लीज वेरीफाई और डेमोग्राफी डिटेल्स, वो वेरीफाई करके अच्छे तरीके से आपको I verify that the above details are correct, सारा जो डिटेल्स है वो एक बार चेक कर लेना। चेक करने के बाद यहाँ पर इस पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइडलाइंस फॉर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या जो है साइज होनी चाहिए। Document size should be less than दो एम बी, मतलब दो एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और supported files format are J P G, P N G and P D F, मतलब कि जे पी जी साइज में होना चाहिए, पी एन जी साइड में और पी डी एफ में होना चाहिए। ये जे पी जी नहीं चलेगा, जे पी ई जी चलेगा। तो यहाँ पर आप अपना फॉर्मेट बना लेना है। ऑनलाइन बहुत सारी वेबसाइट है, उस पर आपको J P G to J P E G कर, करोगे, टाइप करके कन्वर्ट करोगे तो ऑलरेडी आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली क्या करना है, please upload proof of identity P O I documents. Simply क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो जो डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं वो आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि हमें क्या डॉक्यूमेंट्स लगाना है। जैसे कि यहाँ पे C H G, E C S है ना, स्टेट गवर्नमेंट, पी एस ओ, ये सर्टिफिकेट लगा सकते हो, डिसेबिलिटी आइडेंटिटी कार्ड लगा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हो, gender inspection, medical certificate, Indian passport, Kisan photo passbook, MNREGA passbook जो भी है, MNREGA job card ID, certificate with photo issued central government, state government, marksheet लगा सकते हो, certificate issue by recognised board of education, आप अपना मार्कशीट लगा सकते हो, मैरिज सर्टिफिकेट लगा सकते हो। और उसके बाद name of gentle notification of new names and old P O I documents, ये जितने भी हैं लगा सकते हो। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे पैन कार्ड जो आप बनाए हो पैन कार्ड वो अपलोड कर सकते हो। और जिन्होंने अभी पाँच मिनट के अंदर अंदर जो पैन कार्ड बनता है वो बनाया है, वो भी आप ई पैन भी अपलोड कर सकते हो, पासबुक भी अपलोड कर सकते हो अपने बैंक का। और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जो भी आपके पास है, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड भी है, वो भी अपडेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर पैन कार्ड देने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं पैन कार्ड पे क्लिक करूँगा। पैन कार्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं ओके पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें अपलोड करना है पैन कार्ड। तो यहाँ पर व्यू डिटेल्स पे मैं जाऊँगा, कंटिन्यू अपलोड पे जाऊँगा और अपलोड पे जाने के बाद जहाँ पे भी मेरा डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पे मैं क्लिक करके डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लूँगा। तो मेरा तो दोस्तों हमने यहाँ पर पैन कार्ड अपलोड कर दिया है, ये एक्सेप्ट कर लिया है। अगर एक्सेप्ट नहीं करेगा तो यहाँ पर जो है ये कट आ जाएगा। यहाँ पर दिखाई दे रहा है ग्रीन हो गया है मेरा डॉक्यूमेंट। अब दूसरा जो डॉक्यूमेंट्स है वो हमें पी ओ ए डॉक्यूमेंट्स अपडेट करने के लिए देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा, सेम डॉक्यूमेंट्स आप दे नहीं सकते हो, तो यहाँ पर मैं दूंगा वोटर कार्ड यानी कि पहचान पत्र, उस पर क्लिक करूँगा, ओके करूँगा और यहाँ पर उसका भी view details and upload documents उस पर भी मैं क्लिक करके अपना जो है वो वोटर आईडी कार्ड का डॉक्यूमेंट्स दे दूंगा। तो यहाँ पर मैंने पीडीएफ बना रखा है, यहाँ पर ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखो दोस्तों, ये अपलोड हो चुका है पहचान पत्र। यहाँ पर आपको दिखाई, इस पर सारी चीज़ें पढ़ के यहाँ पर आपको क्लिक करना है। पढ़ने के बाद सारे डॉक्यूमेंट्स मैंने देख सकते हो, दो जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगा है मैंने अपलोड कर दिया अलग अलग। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, please confirm your demography details in the documents exactly match with the your demography detail in the Aadhaar, please click on okay to confirm. मतलब कि आपने जो डॉक्यूमेंट्स अपडेट किया है वो जो पहले से आपके आधार में जो डेमोग्राफी डिटेल्स है उसके ये थ्रू मैच होना चाहिए, और मैच है तो यहाँ पर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको देखो पहला जो सिंबल है वो वेरीफाई हो गया है, अपलोड भी हो गया। अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है dear resident this service is free of cost चौदह तीन दो हज़ार, मतलब कि अभी ये फ्री है। यहाँ पर तीसरा वाला जो सिंबल दिख रहा है पैसे का, मतलब कि अगर आप चौदह तारीख के बाद करोगे तो यहाँ पर आपको पैसा पे करना पड़ेगा, फिर फाइनल सबमिट होगा। तो अभी फ्री ऑफ कॉस्ट है चौदह तारीख तक, तो यहाँ पर हम सबमिट करेंगे, हमें कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। अब यहाँ पर दोस्तों ये देखो हमारा जो डॉक्यूमेंट्स है ये सक्सेसफुली जो ट्रांजैक्शन भी देखो इसमें अमाउंट जीरो हो गया है। अगर बाद में चौदह तारीख के बाद करोगे आप तो इसको आपको पैसा देना पड़ेगा। यहाँ पर मेरा जो ट्रांजैक्शन है सक्सेसफुली हो गया, यहाँ पर पेमेंट डेट भी हो गया और अमाउंट जीरो रुपये लगा। यहाँ पर अगर आपको डाउनलोड अनलॉजमेंट करना है तो इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों दिखाई दे रहा है कि ये हमारा जो अनलॉजमेंट स्लिप है डॉक्यूमेंट्स अपडेट का वो हमें मिल चुका है बाकायदे अच्छे तरीके से। आधार नंबर दिखाई देगा, S R N number, invoice number, amount paid, date of payment, कब आपने ये पेमेंट किया है, रिक्वेस्ट टाइप और।
दोस्तों अगर हमारी video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और ये जो आधार डॉक्यूमेंट्स की video मैंने बनाई है इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करो, अपने जो भी है ग्रुप में उसमें शेयर कर दो ताकि जो है औरों को पता चले और फ्री ऑफ कॉस्ट जो है अपनी वो डॉक्यूमेंट्स अपडेट कर सके, क्योंकि इसमें टाइम। चलिए video को बस इतना ही था video में। I hope video अच्छी लगी हो। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए टाटा बाय बाय।